नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से BHARSHVA ACADEMY में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस जो कि आपका परीक्षा दो हज़ार जो वीकली टेस्ट हो रहा है आपका 9 अक्टूबर को जो वीकली टेस्ट होगा उसके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये सभी क्वेश्चंस को अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कर दीजिएगा, वो भी देख लेंगे। इस वीडियो में हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखेंगे। आप लोग अगर इससे पहले अगर इसका जो वीडियो है ये Practice Set 3 है और Practice Set 2 और 1 चैनल पे अपलोडेड है, आप नहीं देखे तो उसको जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि इसका Practice Set 2 में जिसका जिस चैप्टर से रिलेटेड Practice Set 2 में हम लोग क्वेश्चंस देखे थे तो उसमें अधिकतर क्वेश्चंस एमसीक्यू क्वेश्चन टाइप का था, ठीक है। तो अब उसका जो हम लोग कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस इसमें देखेंगे, उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ही ये Practice Set 3 है और इसमें अभी केवल एमसीक्यू कितना रहेगा, एमसीक्यू क्वेश्चंस इस वीडियो में रहेगा ओनली वन दस और बाकी सब सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेगा। सब्जेक्टिव क्वेश्चन से घबराना नहीं है, बहुत अच्छा सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। अगर आप उसको कर लेते हो तो आप एमसीक्यू के एक दो क्वेश्चन आप ऐसे ही आंसर दे दोगे, ठीक है। मैं सब बात बताऊंगा आपको धीरे धीरे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, साथ में अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से सोडियम तत्व का प्रतीक कौन है। तो हम आपको पिछले वीडियो में बताए थे कि 30 आप लोग क्या कीजिए, 30 क्वेश्चन मतलब 30 रासायनिक नाम जैसे हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया, लिथियम होगा, ये सब का प्रतीक, एटॉमिक नंबर मतलब परमाणु संख्या, ये सब आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि ये पूछता है। 30 बहुत ज़्यादा आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो 30 कम से कम आप लोग याद कर लीजिए। अगर आप लोग के पास नहीं है तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, हम आप लोग को उपलब्ध करवा देंगे, ठीक है। तो निम्न में से सोडियम तत्व का प्रतीक कौन हो जाएगा, तो सोडियम तत्व का प्रतीक हो जाएगा एन ए, ठीक है। एन ए से हम लोग सोडियम को डिनोट करते हैं, उसका प्रतीक होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एच टू ओ का मोलर द्रव्यमान है। एच टू ओ का मोलर द्रव्यमान क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे एच के पास कितना द्रव्यमान है, ठीक है, मतलब परमाणु कितना, कितना मोलर द्रव्यमान है हाइड्रोजन के पास, हाइड्रोजन एक, तो एक को दो से गुना कर दीजिए, प्लस कितना कर दीजिए, 16 कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा 18 ग्राम, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर बोल रहे H N O three, H N O three nitric अम्ल का आणविक द्रव्यमान क्या होगा। नाइट्रिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान पूछा है इसमें, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो 63 यू, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। घबराना नहीं, किसी क्वेश्चन को देखकर घबराना नहीं, क्योंकि इसके बारे में हम लोग अभी थोड़ी देर में हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन जब करेंगे तो इसको अच्छा से हम लोग डिफाइन करेंगे कौन कैसे होता है, ठीक है। एन ए सी एल देख लीजिए, एन ए सी एल का सूत्र इकाई द्रव्यमान क्या है, एन ए सी एल का सूत्र इकाई द्रव्यमान क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन इसका ये इसका सही, ये इसका सही जवाब हो जाएगा fifty eight point five U. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पाँच नंबर क्वेश्चन है कि पाँच मोल नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान क्या होगा? पाँच मोल नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान क्या होगा? सत्तर यू, एक सौ चालीस यू, एक सौ चौदह यू या अट्ठाईस यू, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो पाँच मोल का नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान क्या होगा? पाँच मोल नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान क्या हो जाएगा? एक सौ चालीस यू, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है zero point five mole, zero point five mole H two O अणु का द्रव्यमान होगा। Zero point five mole, zero point zero दशमलव पाँच मोल एच टू ओ अणु का द्रव्यमान क्या हो जाएगा? तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? छः नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? नौ ग्राम हो जाएगा। ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव बोल रहा है तो जीरो पॉइंट फाइव आप लोग कैसे निकाल लीजिएगा। आपको पता है एक मोल बराबर कितना एच टू, एच टू मतलब जल, कितना जल होता है, मतलब अठारह ग्राम हो जाएगा। ठीक है, अठारह ग्राम, और बोल रहे हैं जीरो पॉइंट फाइव है, मतलब अठारह को क्या कर दीजिए, अठारह को दो से गुना कर दीजिए, जीरो पॉइंट फाइव को हम लोग वन बाई टू लिख देते हैं। ठीक है, तो अठारह को जब दो से गुना कीजिए, दो से अठारह कट जाएगा, नौ आपका आंसर आ जाएगा, नौ ग्राम, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सात नंबर क्वेश्चन है कि जीरो दशमलव दो मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान क्या होगा? जीरो दशमलव दो मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान क्या होगा? तो ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान क्या होता है? सोलह होता है, आपको पता है। और जीरो दशमलव दो एक मोल बराबर सोलह होता है। ठीक है, एक मोल बराबर क्या होता है? सोलह होता है। और जीरो दशमलव दो मोल बराबर क्या होगा? क्या कर दीजिए सोलह, और सोलह लिखने के बाद आपको क्या करना है, सोलह इंटू टू बाई टेन कर दीजिए, नीचे में दस रहेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट को हटा दिए, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस को दस से जब गुना की भाग दीजिएगा तो तीन दशमलव दो आंसर आ जाएगा। तीन दशमलव दो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान होगा, एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान क्या हो जाएगा? तो एक मोल जब बोल रहे हैं तो नाइट्रोजन का परमाणु परमाणु दरमियान क्या होता है? चौदह ग्राम होता है। आप आराम से आंसर ऑप्शन बी इसका सही जवाब कर दीजिए। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, छः दशमलव जीरो दो दो इंटू टेन टू दस का घात तेईस कणों के समूह को क्या कहा जाता है? इसको हम लोग क्या कहते हैं? मोल कहते हैं। इसके बारे में अभी थोड़ा देर हम लोग बात तुरंत आप लोग जानेंगे, अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे तब इसके बारे में इसको अच्छा से जानेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अब दस नंबर क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव का आखिरी क्वेश्चन है। अब इसके बाद हम लोग इस वीडियो में सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, तो एक दशमलव आठ ग्राम एच टू ओ में अणुओं की संख्या कितनी होती है? तो एक दशमलव आठ ग्राम एच टू ओ में अणुओं की संख्या कितनी होती है? देखिए सब्जेक्टिव आ गया, रुक जाओ, यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, छः दशमलव जीरो दो दो इंटू दस का घात बाईस, ठीक है। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव रहा, ये इसका ऑब्जेक्टिव इसमें दस ठो है। अगर आप लोग Practice Set 2 नहीं देखो तो जाकर देख लीजिए, उसमें आप लोग को तीस ऑब्जेक्टिव मिल जाएगा। तो उसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चन है, तो उसको भी आप लोग जाकर एक बार देख लीजिएगा। Practice Set 1 भी देख लीजिएगा। जिन लोगों को नौ तारीख को वीकली टेस्ट देना है वो लोग जाकर उस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। साथ में ये सब जो क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन आप लोग के यहीं तक इनफ नहीं है। ये सब क्वेश्चन जो है ना, ये सब क्वेश्चन आप लोग का वार्षिक परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा, ये सब में भी पूछता है। तो इसको जो लोग अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो लोग भी देखेंगे, ठीक है। और साथ में आप लोग इसको नोट करना चाहते हो तो वेबसाइट पे जाकर नोट कर सकते हैं। पीडीएफ इसका वेबसाइट पे आप लोग को मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन हमारा किसका है, परमाणु एवं अणु चैप्टर का रिलेटेड हम लोग का सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि तत्व किसे कहते हैं, तत्व किसे कहते हैं हम लोग। तो तत्व वह पदार्थ है जिसे रसायन विज्ञान के माध्यम से सरल पदार्थों में अलग नहीं किया जा सकता। एक तत्व उन परमाणुओं से बना होता है जिनकी परमाणु संख्या समान होती है। जैसे उदाहरण के तौर पर हाइड्रोजन हो गया, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, आयरन हो गया, चांदी हो गया, सोना हो गया आदि, ठीक है। मतलब तत्व वो पदार्थ होता है जिसे रसायन विज्ञान के माध्यम से हम लोग अलग नहीं, सरल पदार्थों में अलग नहीं कर सकते हैं। और एक तत्व में पर एक तत्व उन परमाणुओं से बना होता है जिनकी परमाणु संख्या समान होती है, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, परमाणु किसे कहते हैं। परमाणु किसे कहते हैं? तो पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण, सूक्ष्मतम मतलब सबसे छोटा कण जिसे और आगे विभाजित नहीं किया जा सकते, वह परमाणु कहलाता है। पदार्थ का वो सबसे छोटा कण जिसे और आगे विभाजित नहीं किया जा सके वो परमाणु कहलाता है। आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। उदाहरण के तौर पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन परमाणु का एच, ठीक है, इसको हम लोग और अब नहीं तोड़ सकते, ठीक है, ये परमाणु कहलाएगा। आगे देखिएगा अणु किसे कहते हैं। तो अणु दो या दो से अधिक एक ही प्रकार या अलग-अलग प्रकार के परमाणु से मिलकर बना होता है। जैसे ओ टू, दो ठो ऑक्सीजन है यहाँ पर ही, ठीक है, oxygen plus oxygen O two हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार H two, N two, H two O, O C O two, ये सब क्या है, अणु है, ये सब क्या है, अणु है। और ये दो या दो से अधिक परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। परमाणु यहाँ पर क्या हो जाएगा, ओ, ऑक्सीजन का परमाणु ओ हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम आप लोग को फिर से बोल रहे हैं, अगर आप लोग के पास उपलब्ध हो पाता है तो आप लोग रासायनिक, जैसे रासायनिक में प्रतीक, नाम और उसका क्या परमाणु संख्या, वो परमाणु नाम, परमाणु संख्या, परमाणु और उसे एटॉमिक नंबर, एटॉमिक वेट, मतलब परमाणु द्रव्यमान, उसे ये सब आप लोग को याद कर लेना, कम से कम तीस, ठीक है। टोटल एक सौ अठारह एलिमेंट होता है, ठीक है। तो उसमें से आप लोग को तीस अभी कम से कम आप लोग याद कर लीजिए नाइन क्लास के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यौगिक किसे कहते हैं। यौगिक किसे कहते हैं, अगर आप लोग के पास नहीं उपलब्ध हो पाता है तो आप लोग कमेंट कर दीजिए, हम उपलब्ध करवा देंगे आप लोग को, ठीक है। यौगिक किसे कहते हैं, तो अणु जो एक से अधिक तत्वों से मिलकर बना होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, यौगिक कहते हैं। जैसे एच टू ओ, ये क्या हो जाएगा, यौगिक हो जाएगा। सी ओ टू यौगिक हो जाएगा। उसके बाद एन एच थ्री यौगिक हो जाएगा, B R C L two यौगिक हो जाएगा, सी एच फोर यौगिक हो जाएगा, ठीक है, और आदि इत्यादि हो सकता है, ठीक है। अब देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या है? तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहता है कि किसी भी बंद व्यवस्था में द्रव्यमान सदा ही संरक्षित रहता है, यह ना तो बढ़ता है और ना ही घटता है, यह ना तो बढ़ता है और ना ही घटता है। या आप ये भी कह सकते हैं कि इस नियम के अनुसार किसी रासायनिक प्रतिक्रिया में द्रव्यमान ना तो बनता है और ना ही घटता है, ना ही बनता है और ना ही घटता है, ठीक है, बढ़ता है, यहाँ पर भी आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निश्चित अनुपात का नियम क्या है। निश्चित अनुपात का नियम कहता है कि किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमान के अनुपात में विद्यमान होते हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप लोगों को केवल एक बार देखना है, ठीक है। इसको उतने अगर आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आपसे नहीं पूछा जा रहा है तो आप लोग मतलब इसको पूरा आप लोग को नोट नहीं करना, आप लोग को एक बार देखना है। इससे क्या होगा कि आप लोग ऑब्जेक्टिव ज़्यादा से ज़्यादा याद कर पाइएगा, ठीक है। परमाणु द्रव्यमान इकाई किसे कहते हैं? तो किसी तत्व के सापेक्षिक परमाणु द्रव्यमान को उसके परमाणुओं के औसत द्रव्यमान का कार्बन बारह परमाणु के द्रव्यमान के एक बाई बारहवें भाग के अनुपात को हम लोग क्या कहते हैं? परमाणु द्रव्यमान इकाई कहते हैं। ये कभी-कभी परीक्षा में ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है, ठीक है। तो इसको एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है। साथ में इस वीडियो को आप डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक दे देंगे, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। परमाणुता किसे कहते हैं? परम-, परमाणुकता किसे कहते हैं? तो किसी अणु संरचना में प्रयुक्त होने वाले परमाणुओं की संख्या को हम लोग क्या कहते हैं? उस अणु की पर, परमाणुकता कहते हैं, ठीक है। जैसे ऑक्सीजन के अणु ओ टू की परम-, परमाणुकता क्या है? दो है, ठीक है। फास्फोरस के, फास्फोरस अणु पी फोर के परमा, परम, क्या लिखा हुआ है? परमाणुकता क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, ठीक है, चार हो जाएगा। ओ टू लिखा हुआ है तो इसका परमाणुकता क्या हो जाएगा? दो हो जाएगा, ठीक है। इसका आप लोग बताइए एच टू, इसका परमाणुकता क्या हो जाएगा? आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। एच टू का परमाणुकता क्या हो जाएगा, ठीक है, कमेंट कीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन देखिएगा, द्विपरमाणुक अणु किसे कहते हैं? द्विपरमाणुक अणु किसे कहते हैं? कुछ तत्व ऐसे हाइड्रो, कुछ तत्व जैसे हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और क्लोरीन आदि अपने दो परमाणुओं से अणु बनाते हैं, ऐसे तत्व द्विपरमाणुक अणु कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर हाइड्रोजन, जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कैसे बनता है? एच टू, ठीक है, ये द्विपरमाणुक अणु है। ऑक्सीजन ओ टू, ये द्विपरमाणुक अणु है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, त्रिपरमाणुक अणु किसे कहते हैं? त्रिपरमाणुक अणु किसे कहते हैं हम लोग? त्रिपरमाणुक अणु क्या हो जाएगा? वह अणु जो तीन परमाणुओं से मिलकर बना होता है त्रिपरमाणुक अणु कहलाता है। जैसे ओजोन ओ थ्री, ठीक है, यहाँ पर तीन परमाणु से मिलकर बना हुआ है तो ओ थ्री इसको बोलते हैं हम लोग। अब देखिए चतुर्परमाणुक अणु किसे कहते हैं? तो किसी तत्व के वे अणु जिसमें चार परमाणु होते हैं चतुर्परमाणुक अणु कहलाते हैं। जैसे फास्फोरस पी फोर, ठीक है, यहाँ पर कितना अणु है? चार है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बहुपरमाणुक अणु किसे कहते हैं, तो किसी तत्व के वे अणु जिसमें परमाणु परमाणुओं की संख्या चार से अधिक हो बहुपरमाणुक अणु कहलाते हैं। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं सल्फर है, सल्फर यहाँ पर अणु की संख्या क्या है, आठ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए ये भी क्वेश्चन पूछता है, अवोगाद्रो संख्या किसे कहते हैं। किसी पदार्थ का एक मोल में कणों जैसे परमाणु हो या अणु हो या अथवा आयन की संख्या निश्चित होती है, जिसका मान जिसका मान क्या होता है, छः दशमलव जीरो दो दो गुना दस का घात तेईस होता है। इसी संख्या को हम लोग अब अवोगाद्रो स्थिरांक या अवोगाद्रो संख्या कहते हैं, ठीक है। कहीं कहीं ये संख्या दे देगा, बोलेगा कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्शन दे दिया अवोगाद्रो संख्या, अवगाद और कुछ कुछ नंबर दे दिया जैसे परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या, ठीक है। ऐसे आप लोग को ऑप्शन दे दिया, इनमें से कोई नहीं, कौन सा ऑप्शन आप लोग चूज कीजिएगा, अवोगाद्रो संख्या। कभी कभी अवोगाद्रो संख्या नहीं लिख कर क्या लिख देता है, अवोगाद्रो स्थिरांक लिख देता है, ठीक है। तो इसको आप लोग अगर आप लोग एक बार सब्जेक्टिव देख लीजिएगा तो आप लोग समझ में आएगा हाँ हम लोग को करना क्या है, वहाँ पर कौन सा ऑप्शन टिक करना है आपको, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव तो हम आप लोग को दे, दे ही दे रहे, तो ऑब्जेक्टिव आप लोग को पढ़ लेना है, ठीक है। मोलर द्रव्यमान किसे कहते हैं, मोलर द्रव्यमान किसे कहते हैं वो भी जान लीजिए। तो किसी तत्व के परमाणुओं के एक मोल का द्रव्यमान को मोलर द्रव्यमान कहते हैं। जैसे मोल परमाणुओं को परमाणु के मोलर द्रव्यमान को ग्राम परमाणु द्रव्यमान भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अब ये भी पूछ सकता है आपसे मोलर द्रव्यमान, अभी आपको पता चलेगा मोलर द्रव्यमान को हम लोग क्या कहते हैं, परमाणु के मोलर द्रव्यमान को हम लोग क्या कह सकते हैं, ग्राम परमाणु द्रव्यमान भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आयन किसे कहते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का। तो आयन एक परमाणु या अणु होता है जिसमें विद्युत आवेश होता है। आयन तब बनते हैं जब कोई परमाणु कण इलेक्ट्रॉन खोता है या प्राप्त करता है। आयन दो प्रकार का होता है, कौन-कौन, ऋणायन होता है और अनायन धनायन होता है, ठीक है। इनमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन अधिक और प्रोटॉन कम होता है और इनमें प्रोटॉन अधिक और इलेक्ट्रॉन कम होता है, ठीक है। तो ये आप लोग पूरा वीडियो को देखें तो आप लोग बता दीजिएगा वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है, ओके। हम कोशिश करें कि वीडियो में कुछ और भी इंटरेस्टिंग चीज़ लाया जाए, ठीक है। साथ में आप लोग अगर समझ पा रहे, ठीक है, तो इसमें क्या था कि आयन एक परमाणु या अणु होता है जिसमें विद्युत आवेश होता है, ठीक है, जैसे प्लस हो या माइनस हो। आयन तब बनते हैं जब कोई परमाणु कण इलेक्ट्रॉन खोता है या प्राप्त करता है, ठीक है। परमाणु कण या इलेक्ट्रॉन, अगर कोई परमाणु कण जैसे मान लीजिए एच है, ठीक है, अब ये कोई इलेक्ट्रॉन खो रहा है या प्राप्त कर रहा है तब हो सकता है, ठीक है। आयन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, ऋणायन और धनायन। ये भी पूछता है आपका परीक्षा में, तो इसको आप लोग को याद कर लेना है। तो इस वीडियो में हम लोग दस ऑब्जेक्टिव और पंद्रह सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखें। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। लाइक कीजिएगा तो, तो हमें भी प्रोत्साहन प्रोत्साहित मिले, मतलब अपने अंदर में अच्छा लगेगा, तो हाँ हम लोग भी अच्छे से अच्छे वीडियो लाकर कोशिश करेंगे आप लोग को और अच्छा वीडियो दे पाए, ठीक है।
आप साथ में जो आप लोग को सेट वन, Practice Set 1 हो गया, 2 हो गया, आप लोग को चैनल पे मिल जाएगा, उसको जाकर देख लीजिएगा। और ये Practice Set 3 है, तो अगला जो प्रैक्टिस सेट रहेगा वो रहेगा 4, और वो भी मैं कोशिश करूँगा बहुत जल्द दे दूँ आप लोगों को। धन्यवाद सभी लोगों को। जय हिंद, जय भारत।